हलो एवरिवान आज हम देखेंगे हिमालाई की बेटियां पाट से प्रश्णों के उत्तर अति लगुत्तरिय प्रश्ण उत्तर प्रश्ण एक लेखक ने हिमालाई की बेटियां किसे कहा है और क्यों? लेखक ने नदियों को हिमालाई की बेटियां कहा है क्योंकि उनका जन्म हिमालय की बर्फ पिगलने से हुआ है पिता के गर में नदियों का रूप और स्वभाव कैसा होता है पिता हिमालय के गर में नदियां दुबली पतली दिखाई देती है और उनके स्वभाव में चंचलता होती है नदियों की बाल लिला कहां देखने को मिलती है? नदियों की बाल लिला हिमालय की पहाड़ियों, हरीभरी घाटियों तथा गहरे गुफाओं में देखने को मिलती है देर्ग प्रश्णों के उतर सिंदू और ब्रह्मपुत्र की क्या विशिष्टाएं बताई गई हैं सिंदू और ब्रह्मपुत्र हिमालय से निकलने वाली दो बड़ी नदिया हैं इनका नाम सुनते ही हिमालय से निकलने वाली अन्य छोटी बड़ी नदियों को याद दिलाता है, जो इन दो बड़ी नदियों के बीच पहती हैं, लेखक बताता है कि सिंदू और ब्रमपुत्र का अपना कोई अस्तित्व नहीं है, ये तो बस दयालू हिमालय के पिगले वे दिल की बूंदे हैं, कहने का अर्थ यह है कि हिमालय पर जमी बर्फ पिगल कर नदियों का रूप ले लेती है और ये महानत बनकर समुद्र तक पहुंच जाती है, काका कालेल करने नदियों को लोक माता क्यों कहा है? नदियां माता स्वरूपीनी है मानव सभ्यता के विकास में इनका महत्व पूर्ण योगदान रहा है मानव जीवन के लिए ये अवश्यक है ये जीवन दाईनी है नदियों के किनारे ही मानव ने अपनी पहली बस्ती बसाई और खेती करना शुरू किया नदियों के जलने सीचाई तथा भूमी की उर्वरा शक्ती बढ़ाने में महत्व पूर्ण योगदान दिया आदुनिक युक में पन बिजली परियोजना नदियों पर ही नेरभर है इतना ही नहीं सदियों से नदियां गाउं और सहरों की गंदगी भी अपने साथ बहा कर ले जाती रही है फिर भी ये हमारे लिए कल्यान कारी है यहीं कारण है की काका काललकर ने इनहें लोक माता कहा है तो चड़िए ये थे हिमालय की बेटीया पाड से प्रश्णू के उतर अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में बाई